हाय फ्रेंड्स, ये जो छोटे छोटे prawn आप देख रहे हैं, इसी का रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत कोई इसे सब्जी के साथ मिक्स करके बनाते हैं, लेकिन आज मैं सिर्फ इसी का ही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो इस रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट्स है छोटे स्मॉल साइज का प्रॉन्स। तो यहाँ पे 50 ग्राम मैं प्रॉन्स ले ली हूँ, जिसे अच्छी तरह से क्लीन कर ली हूँ। तो चलिए अब है इसे बनाने की बारी। तो सबसे पहले हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसके लिए एक कढ़ाई को गर्म करके उसमें ऐड कर दिए हैं सरसों का तेल। तेल को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। उसके बाद ये प्रॉन्स को इसमें ऐड कर देंगे। तो आप ऐड करने के बाद ही मैजिक देख सकते हैं, ये जो ब्लैक कलर का प्रॉन्स था वो पूरा रेड कलर में ट्रांसफ़र हो गया है। तो जी हाँ, इसे फ्राई करने से ही ये रेड कलर का हो जाता है। तो चलिए थोड़ा सा इसे फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड कर दिए हैं स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा इसे हम मिक्स कर लेंगे और नमक को इस तरह से इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी भी। तो यहाँ पे चुटकी भर हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे पानी अब ड्राई होना शुरू हो गया है। इस इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड कर दिए। तो देखिए इसका कलर बहुत ही यम्मी लग रहा है ना देखने में। तो ये हमारा अच्छी तरह से फ्राई भी हो गया है। तो चलिए गैस ऑफ करके इसे हम रख देते हैं साइड में। अब हम आ जाएंगे नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे फिर से हम एक कढ़ाई ले लिए हैं। कढ़ाई को गर्म करके ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल हमारा गर्म हो जाए तो इसमें हम छोटे-छोटे टुकड़े करके आलू काट के रखे थे वो इसमें ऐड करके इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। छोटे-छोटे टुकड़ों में आलू कटा हुआ है तो इसलिए फ्राई होने में ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो थोड़ा सा इसमें हम स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर दिए हैं ताकि ये और भी जल्दी से फ्राई हो जाए और ये अच्छी तरह से बॉयल भी हो जाए। तो गैस का फ्लेम लो में रख के इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिए हैं। इस तरह से फ्राई करने से आलू अच्छी तरह से फ्राई भी हो जाएगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे आलू फ्राई हो गया है, इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं और इसी ऑयल में हम दूसरा प्रोसेस भी कर लेंगे। तो यहाँ पे हम दो टमाटर काट के रखे थे वो ऐड कर दिए हैं। टमाटर का बीज हम निकाल दिए हैं और यहाँ पे टमाटर को ऐड करके इसे अच्छी तरह से कुछ मिनट फ्राई कर लेंगे। तो टमाटर हमारा अच्छी तरह से जल्दी से बॉयल हो जाए इसके लिए हम चुटकी भर नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद साथ में मसाला भी ऐड कर देंगे। तो मसाला में यहाँ पे हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर ऐड करके इसे हम अच्छी तरह से टमाटर के साथ मिक्स कर लेंगे। टमाटर भी बॉयल हो जाएगा और हमारा जो मसाला भी है वो भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा इस तरह से मसाला ऐड करने के बाद।
तो देखिए यहाँ पे टमाटर गल गया है और मसाला भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, इसमें से तेल छोड़ने लगा है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे सरसों का पेस्ट। यहाँ पे सरसों का पेस्ट को हम छन्नी से छान लिए हैं ताकि इसका जो छिलका है वो इसमें ना जाए। इस तरह से छान के अगर सरसों को ऐड करें तो एसिडिटी का प्रॉब्लम कम हो जाएगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा। तो अब थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद हम इसमें फ्राई किया हुआ आलू भी ऐड कर दिए हैं। अब इसे अच्छी तरह से कुछ मिनट फ्राई कर लेंगे जब तक कि ना इसके मसाला से तेल छोड़ने लगे। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रख के इस तरह से हम मसाले को फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें से तेल छोड़ने लगा है और हम थोड़ा सा इसमें आधा हरी मिर्च भी ऐड किए हैं टेस्ट के लिए। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं या फिर ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा इसे फ्राई करके हम इसमें अब ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पे दो कप पानी हम इसमें ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद थोड़ा सा इसे हम चला लेंगे और बस इसे हम उबलने के लिए छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम हाई में रख के इसे हम दो तीन उबाल आने तक उबाल लेंगे। उसके बाद ये जो फ्राई किया हुआ प्रॉन्स है वो इसमें ऐड कर देंगे। प्रॉन्स ऐड करने के बाद थोड़ा सा इसे हम चला लेंगे और गैस का फ्लेम इस समय हाई में ही रखें और बस इसे दो तीन मिनट फिर से उबाल लें और गर्मा गर्म राइस या रोटी साथ सर्व कर ले। तो फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये रेसिपी आप सबको पसंद आया होगा। आप लोग भी इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। लेकिन जाने से पहले अभी आपकी स्क्रीन में जो prawn recipe आप देख रहे हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी एक रेसिपी है। आप उसे जल्दी से क्लिक करके एक बार देख सकते हैं। आशा करती हूँ पसंद आएगा। Thank you.